हारुफिक्स सैमसंग A30S एर स्पीकर नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभी का तिकराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर एर स्पीकर जो है यहाँ पर प्रॉब्लम दे रहा है किसी भी तरिके का तो आप इस वीडियो को अंद तक देखिए आपको यहाँ पर दोस्तों हाड़वेर के रिलेटेड़ प्रॉब्लम हो सकते हैं ठीक है उसके वज़े से आपके एर स्पीकर काम नहीं कर रहे हैं और दोस्तों पर यहाँ दोसरे मॉबाईल के कोल करके देखें अगर आपने बहुत सारे इसे डिवाइस में कॉल करके देखा जहां पर यह स्पीकर उनका जो माईक्रोफन काम कर रहे हैं सिर्फ आपके एर स्पीकर में प्रॉब्लम है तो फिर दोस्तों सॉलूशन आपके मॉबाईल पर ह होगा ठीक है लेकिन दोस्तों कई वर क्या होते हैं हमारे जो एरस्पीकर है उसमें कोई वोई सुनाई नहीं देता है और हमें लगते हैं कि एरस्पीकर खड़ावे तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या रहा थे दूसरों का माइक्रोफून खड़ाव ने के वज़़े से भी ऐसा हो जाते हैं ठीक है तो आपको पहले कॉंफर्म करना है कि आपके जो एरस्पीकर है वो खड़ाव है या नहीं है अगर यहाँ पर प्रॉब्लम दे रहा है तो आप इस वीडियो को अंतक जरू डेख लेना वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप अनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों आज कि इस वीडियो को शूरू करते हैं तो दोस्तों यहा वर उसके वज़े से प्रॉब्लम आते हैं तो आप यह करके देखे स्थार्ट करके देखे आपने मुबाइल को अगर काम कर जाते है ठीक है अगर आपको आपी भी प्रॉब्लम आ रहाए तो दोस्तों जाए सेटिंग पर ठीक है इस्क्रॉल डाउन करें जेनरल मेंचमेंट प और दोस्तों आपको सेलेक्क करना है फंसरविजी से divor т हे तो आपको नीचे में पूल करते हुवे जाना है तोispon dein फॉन सरविज पर जET है इस स्ट्रेज ओपशन ऐपें करें यह डेटा पर क्लिक करके कर देने डेटा क्लियर करना और परमिशन पर जाके सारे परमिशन्स एलाव कर देना है तो सारे परमिशन्स एलाव करने के बाद दोस्तों आप जो है अपने डिवाइस को रिस्टार्ट करें कॉल प्लेस करने के कोशिश कीजिए चेक कीजिए दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो चुका होगा ठीक ह अगर problem solve हो जाता है ठीक है अगर आपको अभी भी problem आ रहा है तो एक final solution करके देखें अपना software को update करें software update करने के बाद दोस्तों आपका problem definitely solve हो जाएगा अगर hardware के related कुछ भी problem नहीं है तो software update करने के बाद 100% problem fix हो जाते है ठीक है और दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं अगर आपका जो problem है software update करने के बाद भी fix नहीं होते तो फिर दोस्तों hardware का issue होगा तो आप दोस्तों कुछ दिन के लिए earphone भी यूज़ कर सकते हैं या फिर speaker ठीक है call speaker पर connect करकी भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर hardware के related problem है तो आपने आप तो fix नहीं होगा तो किसी भी technician के पास जाके आपको repair करना है ठीक है यहाँ पर technician के पास जा सकते या फिर service इंदर पर जा सकते तो वहाँ पर जाके दोस्तों आपका problem soft होगा ठीक है क्योंकि दोस्तों इसको जो है repair करना पड़ेगा उसके बाद जाके